वोट नहीं तो सड़क नहीं। जी हां, कुछ ऐसा ही हो रहा है Udham singh nagar में, जहां ग्रामीणों ने सड़क की मांग की तो ग्राम प्रधान ने वोट नहीं तो सड़क नहीं का नारा दोहरा दिया। मामला bajpur के ग्राम मुंडिया पिस्तौर देहात का है, जहां पर ग्रामीणों की ओर से लंबे समय से सड़क निर्माण की मांग की जा रही थी, लेकिन ग्रामीणों की मांग न ग्राम प्रधान ने सुनी न ही प्रशासन ने, जिसके बाद ग्रामीणों ने चंदा इकट्ठा कर श्रमदान करते हुए खुद ही सड़क का निर्माण करना शुरू कर दिया।
और खुद ही इसमें आप सड़क बना रहे हैं, ऐसा आखिर करना क्यों पड़ा आपको?
यूँ करना पड़ा था। प्रधान जी के पास गए, जिला पंचायत साहब के पास गए, दोनों प्रधानों के पास, उप प्रधानों के पास भी गए, उन्होंने कोई सुनवाई नहीं करी हमारी, कोई बात नहीं। किसी ने एक महीने को, किसी को 15 दिन को, कोई 20 दिन को, एंड में फिर इनके पास गए, कई जगह गए, उन्होंने कहा कि मैं मुझे वोट ही नहीं दिए तुमने यार, इस गली वालों ने मुझे वोट ही नहीं दिए। बस फिर हमने मजबूरी में आके सारे हमारे पास रिकॉर्डिंग है, वीडियो है, सब हमने
जब ग्राम पंचायत के चुनाव आते हैं तो ग्राम प्रधान प्रत्याशी सड़कें, पानी, लाइट, नालियों को बेहतर बनाने का प्रलोभन देकर ग्रामीणों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं और ग्राम प्रधान प्रत्याशी अपने अपने ग्राम पंचायत में वोट बैंक की राजनीति कर वोटों का रुझान अपनी तरफ करते हैं। लेकिन चुनाव जीतने के बाद अगर वही प्रधान अगर ये कहे कि आपके मोहल्ले ने मुझे वोट नहीं दिया तो मैं आपके मोहल्ले की सड़क कैसे बनवा दूं, तो ऐसे हालात में स्थानीय जाए तो जाए कहाँ। bajpur के ग्राम मुंडिया पिस्तौर देहात के ग्रामीणों की ओर से बीते 3 साल से मोहल्ला हबीब नगर में क्षतिग्रस्त सड़क के निर्माण की मांग ब्लॉक के अधिकारियों और ग्राम प्रधान से की जा रही थी, लेकिन सड़क निर्माण की ओर किसी का ध्यान नहीं जा रहा था, जिससे ग्रामीणों को गंदे पानी के बीच में होकर गुजरना पड़ रहा था। अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों के अनदेखे से नाराज होकर ग्रामीणों ने खुद ही चंदा इकट्ठा कर सड़क का निर्माण करना शुरू कर दिया। इस दौरान ग्रामीण शरबत अली ने बताया कि कई बार ग्राम प्रधान और अधिकारियों को सड़क निर्माण की मांग को लेकर ज्ञापन दिया जा चुका है, लेकिन सड़क निर्माण की ओर किसी ने ध्यान नहीं दिया, जिसके चलते ग्रामीणों ने खुद सड़क निर्माण करने का कदम उठाया।
अब भैया अपना रोड बना रहे हैं खुद ही मेहनत से करके, सारे परिवार में चंदा करके सबने, हमने 20-25 आदमियों ने पैसे इकट्ठे करे हैं और इस तरीके से अपना रोड बना रहे हैं। हम जानी थी नमाज के, हमारे नमाज के कपड़े सारे ख़राब हो जाते थे। हमारे यहाँ मदरसा है, मदरसों के सारे बच्चों के कपड़े ख़राब, किसी की नमाज नहीं हो रही थी। अब हमने मजबूरी में अपना तन पेट काट के, जैसे भी गरीब आदमी हम, और अपना जुगाड़ करके हमने अपना रोड अपना बना रहे हैं।
इसे ग्राम प्रधान की दादागिरी नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे। वोट देना हर एक व्यक्ति का अधिकार है और हम किसको वोट देंगे ये भी हमारा ही अधिकार है। जब यहाँ हमारा और इन ग्रामीणों का अधिकार है तो ग्राम प्रधान का ये कहना वोट नहीं तो सड़क नहीं उचित है। फिलहाल जो भी इस मामले का संज्ञान प्रशासन को लेना चाहिए और जांच कर ऐसे ग्राम प्रधानों पर कार्रवाई करनी चाहिए। punjab kesari टीवी के लिए Udham singh nagar से निजामुद्दीन शेख की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।